दूसरे टी मैच में ले डूबा हार्दिक पांड्या का ये फैसला। आइए जानते हैं भारत के दूसरे मैच में हारने के पांच बड़ी वजह। अगर आप क्रिकेट के फैन हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए और वीडियो को लाइक करिए। श्रीलंका ने दूसरे टी मैच में भारत को 16 रन से हराकर सीरीज को एक एक की बराबरी कर ली है, लेकिन टीम इंडिया की शुरुआत कप्तान हार्दिक पांड्या के टॉस जीतने पर पहले गेंदबाजी करने की फैसले की वजह से लगभग हार तय हो गई, लेकिन टीम इंडिया ने जीतने का जज्बा दिखाया और आखिरी ओवर तक लड़ते रहे। मैच इतना रोमांचक मोड़ पर पहुंच गया था कि श्रीलंका के कप्तान लगभग दो महीने बाद गेंदबाजी करने का फैसला किया और मैच का आखिरी ओवर डाल टीम श्रीलंका को जीत दिलाई। श्रीलंका के 207 रनों के बड़े लक्ष्य का पीछा करते हुए भारत की शुरुआत बेहद खराब रही। अक्षर पटेल 31 गेंदों में पैंसठ रन बनाकर छह छक्के और तीन चौके के करियर का सब, सबसे अच्छी पारी खेली और सूर्य कुमार यादव ने 36 गेंदों पर इक्यावन रन बनाकर तीन चौके और तीन छक्के के साथ उनकी छठे विकेट की साझेदारी इक्यानवे रन की हुई। मेजबान टीम की उम्मीद लगाई जा रही कि टीम इंडिया जीत सके, लेकिन 190 रन ही बना सकी और दोनों के अलावा शिवम मावी 15 गेंद पे 26 रन बनाए, दोहरे अंक में पहुंचे। श्रीलंका के लिए सनका ने गेंदबाजी में भी कमाल करते हुए अंतिम ओवर में चार रन देकर दो विकेट चटकाए। कसुन रजिता 22 रन देकर दो विकेट और दिलशान मधुशंका 45 रन पर दो विकेट चटकाए, दो दो विकेट हासिल किए। यहां तक हम टीम इंडिया की हार की बड़ी वजह जानते हैं। पहली वजह, टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। श्रीलंका और भारत के बीच इस स्टेडियम में खेले गए पिछले 20 मैचों में 17 बार टॉस जीतने वाली टीम पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। हालांकि दूसरा आंकड़ा भी इससे पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 20 में से 13 बार जीती है, लेकिन हार्दिक पांड्या ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और सबको चौंका दिया। आखिरी में ये फैसला टीम पर भारी पड़ा। गेंदबाजों का खराब प्रदर्शन। हार्दिक ने अपने फैसले के साफ कर दिया कि वह अपनी युवा टीम को विपरीत परिस्थितियों में बेहतर प्रदर्शन करने का अनुभव देना चाहते हैं। हालांकि मैच दूसरे मैच पर यह फैसला उन पर भारी पड़ गया, क्योंकि अर्शदीप की अगुवाई में गेंदबाजी आक्रामक पूरी तरह से रास्ते से भटक गई। गेंदबाजी ने रन रोकने के लिए अच्छा प्रयास किया, लेकिन श्रीलंका के कप्तान ने तूफानी पारी खेले और सारे रन फीके पड़ गए। तेज गेंदबाजों ने 12 ओवर में एक सौ इक्यावन रन लुटाए, तीन विकेट ही लिए, जबकि स्पिनर्स आठ ओवर में चौवन रन देकर तीन विकेट झटका दिए। भारत ने कुल सात नो बॉल फेंकी, यह भी बहुत बड़ी वजह है। भारत ने 25 से 30 रन एक्स्ट्रा दे दिए। फर्स्ट ओपनर बल्लेबाज सारे के सारे ओपनर बल्लेबाज धराशाही रह गए। पहले मैच की तरह दूसरे मैच में भी कुछ खास नहीं कर सके शुभमन गिल। युवा बल्लेबाजों का खराब प्रदर्शन भी टीम इंडिया के लिए हार का वजह बना। राहुल त्रिपाठी आते ही दो चौके लगाए, लेकिन इस अप्रोच की वजह से उन्होंने अपना विकेट गंवा दिया। ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।